दर्द में मरहम पाओगे, दर्द में मरहम पाओगे, आंसुओं में उसका दुपट्टा और रुमाल पाओगे। दर्द में मरहम पाओगे, आंसुओं में उसका दुपट्टा और रुमाल पाओगे। खुशियों में और गम में उसका तुम साथ पाओगे। प्यार को हम सफ़र बना लिया ना, प्यार को हम सफ़र बना लिया ना, तो यहीं पे जन्नत पाओगे। कैसी लगी ये लाइन हमारी कलम से? और welcome to my YouTube channel, मैं हूँ Aarohi और Aarohi ki Advise में आपका मोस्ट वेलकम है। दोस्तों आपको बता दूँ, इस वीडियो के थ्रू आपकी जितनी भी डर है वो सारी आपकी गायब सी हो जाएगी। और ऐसी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो इन दिनों पूरी सोसाइटी में है और हर एक लव बर्ड्स, हर एक कपल्स की यही प्रॉब्लम जो करना चाहते हैं अपनी मर्जी से शादी, लेकिन पेरेंट्स, रिलेटिव काफ़ी परेशान किए हुए हैं और वो प्रेशर डाल रहे हैं लड़की पे या फिर लड़के पे, कोई भी हो, उन दोनों पे एकदम प्रेशर डाले हुए कि आपकी शादी नहीं हो सकती, आप उससे शादी नहीं करो। तो इस सिचुएशंस में आप फंस जाते हो और बहुत सारे लोग बहुत गलत कदम उठा लेते हैं। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप समझदार हो और आप बिल्कुल भी ये कदम ना उठाओ कि बहुत सारे लोग गलत कदम उठा लेते हैं, सुसाइड जैसे अटेम्प्ट कर लेते हैं। बिल्कुल रॉन्ग। आपका हक है आपकी मर्जी से शादी करना, आप इसके लिए डरो मत। आपके साथ पूरा लॉ है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आपको ये राइट देता है कि यू कैन मैरी, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने हिसाब से और जिससे आप चाहते हो उससे आप शादी करना चाहते हो। कुछ रूल रेगुलेशन है बस, उसे आपको फॉलो करना है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप इन सबको देख सकते हो, यानी इन सबसे आप अपने पेरेंट्स को या फिर जो भी लोग आपको रोक रहे हैं उनकी आप कैसे उनसे अपनी सॉल्यूशन कर सकते हो। क्योंकि आपको बता दूं दोस्तों कि बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम है, अगर आपकी भी ये प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। और हाँ, वीडियो के साथ ज़रूर बने रहें, शेयर करें जितना भी जितना पॉसिबल हो सके, सारे लोगों की मदद करो, क्योंकि बहुत सारे लोग इसी चक्कर में अपने प्यार से दूर हो जाते हैं और बहुत गलत कदम उठा लेते हैं। सबसे पहले आपको एक चेतावनी भी देना चाहती हूँ और सबसे ध्यान रखने वाली बात, कभी भी ये सारी चीज़ें आप उन लोगों से डिस्कस और एडवाइस मत लो जिनको इनके बारे में जानकारी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग आपको सिर्फ नेगेटिव और इतनी अनगढ़ंत और मनगढ़ंत बातें आपको बताएंगे, इतना डरा देंगे कि आप फिर कुछ गलत कदम उठा लोगे। आप बिल्कुल ऐसा मत करो, आपको ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको करना क्या है ज़रूर सुनो। दोस्तों आपको पता नहीं है अगर तो मैं बता दूं, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अगर एक लड़की की एज 18 है और एक लड़की की एज 21 है तो आप अपनी मर्जी से जिससे चाहते हो, जहाँ चाहते हो वैसे मैरिज कर सकते हो। और सबसे अच्छा उपाय है कोर्ट मैरिज, इससे आपकी शादी कंफर्म हो जाती है।
और आपको बता दूं कि हर एक couple जो इंडियन या फिर आप किसी भी कस्टम से हो, रिलीजियस के थ्रू आप अपने रीति रिवाज से शादी करते हो, उनको भी अपनी मैरिज मैरिज की रजिस्टर करानी, रजिस्ट्रेशन करानी बहुत ज़रूरी होती है। इससे आपकी मैरिज जो है लीगल हो जाती है। अगर नहीं कराया आपने तो प्लीज़ करा लो। दूसरी बात है कि आपको करना क्या है। बहुत सारे लड़कियों को ये परेशान किया जाता है, लड़कों को भी, कि आपके पास बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, खड़ी हो जाती है घर के थ्रू, काफ़ी प्रेशर होता है। इस बारे में सिर्फ आपका दो सॉल्यूशन है। या तो आप सबसे पहले उनकी शिकायत कर दो। शिकायत आपको करनी कहाँ है? आपको शिकायत करनी है अपने थाने में। जी हाँ, अपने पुलिस स्टेशन में आपको जाके शिकायत करनी है। अब आप कहोगे कि हमारे parents हैं, हमारे रिलेटिव है, हम उनकी शिकायत कैसे करेंगे, वो जेल चले जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। आपको इसके लिए कोई FIR नहीं लिखवानी है, आपको सिर्फ एक सिंपल एप्लीकेशन देना है कि मुझे परेशान किया जा रहा है, मैं अपनी मर्ज़ी से शादी करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, प्लीज़ मुझे इसके लिए आप प्रोटेक्शन और आप ऑर्डर प्रोवाइड करें। तो इस पर आपके जो पुलिस स्टेशन में है उसके थ्रू से आपको कानून के थ्रू मदद भी मिलेगी और आपके घर वाले उनको समझाया जाएगा कि आप ऐसा मत कीजिए। अगर आप ये चीज़ करना चाहते हो तो आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत सारे लोग डर जाते हैं, पता नहीं क्यों, क्योंकि फैमिली की मैटर होती है, कोई नहीं चाहता कि अपने फैमिली को नुकसान पहुंचाए, लेकिन इससे नुकसान नहीं होने वाला। दूसरी बात, अगर आप ये चीज़ नहीं करना चाहो तो आपके पास दूसरा उपाय है कि आप जो है अपनी इसका शिकायत इस प्रॉब्लम की महिला आयोग में ज़रूर कर सकते हो। महिला आयोग में शिकायत सिर्फ महिलाएं ही नहीं कर सकती, बॉयज़ भी कर सकते हैं। इसमें क्या होता है ना कि इस महिला आयोग के थ्रू आपकी फैमिली को समझाया जाएगा और आपको फुल ऑन सपोर्ट मिलेगा, आपकी मैरिज तक भी करवाई जाएगी। तो ये दो चीज़ें हैं जो आपको करनी बहुत ज़रूरी है। लेकिन आपको ध्यान रखने वाली बात एक है, आप पंचायत और बहुत ऐसी जगह है, इन चीज़ों पे आप मत जाओ, क्योंकि वहाँ पे आपको इसका कानूनी सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला है। आप ये जो करते हो कि पंचायत के पास बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जाते हैं, आप बिल्कुल ये चीज़ ना करो, लॉ के अकॉर्डिंग जाओ, आप इंडियन लॉ के अकॉर्डिंग जाओ, आपको काफ़ी सहूलियत और आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलेगी अपने मैरिज को कराने में। तो इसीलिए मैं आपको कहती हूँ कि हमेशा ही लॉ के अकॉर्डिंग और उसी जानकार व्यक्ति से जानकारी लें जो आपको सही जानकारी दे सके। जैसे हमारा चैनल आपको हमेशा से सही डायरेक्शन दिखाएगा, वीडियो ऑन डिमांड देते हैं हम, और उसी के साथ Aarohi ki Advise काफ़ी अच्छी होती है। हमेशा से ट्राई करके देखो, आपको ज़रूर हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलेगा। आपके सवाल कुछ भी हो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कर सकते हैं। और उसी के साथ क्या आप भी जानते हैं कि ताजमहल किसने बनवाया था और किनकी याद में? तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना। देखते हैं कितने प्यार करने वाले इस प्यार की निशानी को जानते हैं।
तो इसीलिए इसका सवाल है कि ताजमहल किसने बनवाया था और किसकी याद में बनवाया था। हमें पता है कि आपको इसका आंसर ज़रूर पता होगा, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं marriage related, court marriage related, या फिर अगली वीडियो में हम बताएंगे कि क्या नाबालिग से शादी करना सही होता है और क्या इसके लिए आपको जेल होगा या नहीं, क्या आप ना-, नाबालिग से शादी कर सकते हैं, तो नाबालिग से शादी करना वैलिड है। ये सारे सवाल अगर आप जानना चाहते हैं इनके जवाब, वीडियो ज़रूर देखिए एंड स्क्रीन पे, और हमारे चैनल पे रोज़ नई नई वीडियोस आती है बहुत सारे टॉपिक्स पे। तो प्लीज़ आपकी लव लाइफ के बारे में जो भी प्रॉब्लम्स है आप हमसे जल्दी से जल्दी कहिए। हमारे इंस्टा आईडी पे जुड़िए लव Aarohi लव के नाम से, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे है, और उसी के साथ लाइक करना ना भूलें, शेयर भी जम के करें। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.